स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे फूड nutrition एंड हाइजीन, अर्थात आहार पोषण एवं स्वच्छता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की, जिसमें हमने लिए हैं थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये को करिकुलर सब्जेक्ट होता है जिसे आपको पास करना होता है। इसमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं और आपको फोर्टी क्वेश्चन जो हैं वो एग्जाम में लाने होते हैं। अगर किसी कारणवश एक क्वेश्चन फोर्टी सही नहीं होते हैं तो आपकी बैक जो है लग जाती है, जिसे आपको दोबारा फिर फॉर्म फिल करके कंप्लीट करना होता है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहला वीडियो जो है आर सी एम आर, ये आर सी एम आर नहीं होता, आई सी एम आर होता है कि पाँचवें समूह में प्राप्त होने वाला पौष्टिक तत्व है। तो आई सी एम आर जो है इसके पाँचवें समूह में जो तत्व दिए गए हैं वे अल्प मात्रा में खनिज लवण, वशी अम्ल और कार्बोज, अर्थात इसका जो राइट आंसर होगा भाई डी होगा। इसका डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें ए एट्टी एट क्वेश्चन से हमने क्वेश्चन जो है शुरू किए हैं। इससे पिछले वीडियो में वन से एट्टी एट तक क्वेश्चन जो है सॉल्व हो चुके हैं। आपको अगर वो वीडियो देखना हो तो चैनल की प्लेलिस्ट बनी हुई उसमें जाकर आप ये वीडियो देख सकते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन जो है, भोजन गाइड के तीसरे समूह से प्राप्त होने वाला पोषण तत्व है, अर्थात जो आई सी एम आर है इसने भोजन के गाइड अर्थात भोजन समूह के सात समूह दिए हैं, जिसमें तीसरे समूह में प्राप्त होने वाला पोषण आपसे पूछा गया है। तो जो तीसरा है इसमें सम्मिलित किए गए हैं खनिज लवण, जल और रेशा, विटामिन्स। तो इसका भी जो राइट आंसर हो जाएगा भाई डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव जीवन की प्राथमिक आवश्यकता है। आप सभी लोग जानते हैं मानव जीवन की प्रथम आवश्यकता जो है वो भोजन होती है। तो नाइन का बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 91, अनुचित परिस्थिति है। अनुचित परिस्थिति होती है नींद की कमी, अत्यधिक कार्यभार और अस्वस्थ वातावरण। तो इसका भी जो राइट आंसर हो जाएगा भाई डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 92, उत्तम ढंग से पोषित माना जाता है। तो जो व्यक्ति सुपोषित व्यक्ति हो उसे उत्तम जो है व्यक्ति माना जाता है, उत्तम पोषित व्यक्ति माना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, सुपोषित व्यक्ति को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93, पोषण तत्वों को मुख्य रूप से कितने समूहों में विभाजित किया गया है? तो पोषक तत्व जो हैं इन्हें जो विभाजित किया गया है ये सिक्स टाइप में विभाजित किया गया है। डी इसका राइट आंसर होगा, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण, प्रोटीन, वसा और जो अंत में आता है वह जल होता है। तो ये छह प्रकार के पोषण पोषक तत्वों को डिवाइड किया गया है। 94 देखें, दोषपूर्ण भोजन है, तो दोषपूर्ण भोजन तो अनुपयुक्त भोजन, असंतुलित भोजन, अत्यधिक वसायुक्त भोजन, ये सभी जो हैं दोषयुक्त भोजन के ही उदाहरण हैं। तो 94 का डी राइट आंसर हो जाएगा। 95 अगर देखें कौन सा पौष्टिक तत्व है, तो पौष्टिक तत्व जो है ये प्रोटीन होता है, पौष्टिक तत्व। 95 का डी राइट आंसर होगा। 96 कार्बोहाइड्रेट के यौगिक हैं, तो कार्बोहाइड्रेट आपने देखा होगा C six H twelve O six होता है, तो इसमें कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है और ऑक्सीजन भी होता है, तो इसका भी राइट आंसर डी हो जाएगा, अर्थात कार्बन के यौगिक ये सभी हैं। Next question number ninety six, sorry ninety eight, आहार योजना प्रभावित होता है। तो आहार योजना जो प्रभावित होता है ये पारिवारिक सदस्यों की संख्या से सर्वाधिक प्रभावित होता है, क्योंकि अगर ज़्यादा परिवार सदस्यों की संख्या होगी तो उस हिसाब से आहार नहीं मिल पाएगा जितना हमको न्यूट्रिशन अर्थात स्वस्थ पोषण के लिए आवश्यक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 99, आहार आयोजन में व्यंजन परोसा जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा चम्मच से। नेक्स्ट, सलाद के लाभ हैं, तो सलाद लगभग सभी पाचनशील होता है, इसमें अत्यधिक मात्रा में पानी होता है, इनकी पौष्टिकता अधिक होती है, तो राइट आंसर जो हो जाएगा वह डी होगा। नेक्स्ट, आहार आयोजन के चरण होते हैं, तो आहार जो होता है ये विभिन्न चरणों का होता है, इसका B A sorry A right answer हो जाएगा। एक सौ दो का आहार नियोजन का उद्देश्य है, तो आहार नियोजन का उद्देश्य जो होना चाहिए ये सभी होना चाहिए, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है, तो जो आहार आयोजन को प्रभावित करने वाला तत्व नहीं है वह है मनोरंजन। मनोरंजन आहार को प्रभावित नहीं कर सकता या आहार आयोजन को प्रभावित नहीं कर सकता। 104 कम भोजन लेने का परिणाम है, तो कम भोजन लेने का परिणाम तो सभी प्रकार से होगा, शारीरिक दुर्बलता भी होगी, रोगों से लड़ने की क्षमता हमारी जो है वो डाउन कम हो जाएगी, वृद्धि और विकास जो है बॉडी का रुक जाएगा, तो इस हिसाब से राइट आंसर जो हो जाएगा भाई डी होगा। नेक्स्ट, आहार आयोजन को क्या कहते हैं, तो आहार आयोजन एक प्रकार का कला है ये, ए राइट आंसर हो जाएगा। 106 आहार नियोजन करते समय ध्यान रखना चाहिए, तो आहार नियोजन करते समय शारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति है तो पौष्टिक तत्व उचित मात्रा में हो, ये ध्यान रखना चाहिए। आहार संतुलन में हो, खाद्य पदार्थों का उपयोग उचित अनुपात में किया गया हो। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन इसका ऑप्शन है डी राइट आंसर हो जाएगा इसका, यानी ये सभी जो हैं आहार नियोजन करते समय ध्यान में रखने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107, व्यक्तिगत स्वास्थ्य को कौन सा तत्व प्रभावित करता है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वह डी होगा। अनिद्रा जो है ये व्यक्तिगत प्रभावित होती है।
नेक्स्ट 108 स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण क्यों आवश्यक है? तो स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण शारीरिक विकास हेतु आवश्यक है। बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट 109 दूध जरूरत होता है। तो दूध जो है वो वृद्धों, शिशुओं और बालकों के लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है तो इसका भी डी राइट आंसर हो जाएगा। 110 सात खाद्य समूह के षष्ठम समूह का खाद्य है। तो षष्ठम समूह में जो रखा गया है, वह तृणधान्य है। इसका सी राइट आंसर हो जाएगा तृणधान्य। भोजन के कार्यों को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो जो भोजन के कार्य हैं, इनको तीन वर्गों में बांटा गया है। 112 में देखेंगे, संतुलित आहार का प्रभाव पड़ता है। तो संतुलित आहार का प्रभाव पड़ता है स्वास्थ्य पर, क्रियाशीलता पर, जलवायु और मौसम पर। इनका, इसका भी राइट आंसर डी होगा। खा, सात खाद्य समूह के तृतीय वर्ग में शामिल फल हैं। तो तृतीय वर्ग में कौन से फल शामिल हैं? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वे अंगूर, केला और ये फल से क्या गलत लिख गया डी इसका राइट आंसर होगा। शरीर की अनैच्छिक क्रिया है। अनैच्छिक क्रिया का मतलब होता है जो बिना इच्छा के की जाने वाली क्रिया हो तो इसका राइट आंसर सांस लेना भी एक अनैच्छिक क्रिया, रक्त परिवहन भी हमारी इच्छा के अनुसार नहीं होता है, दिल धड़कना भी कंटिन्यूसली चलता है तो ये सभी जो हैं अनैच्छिक क्रिया के उदाहरण है, इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन सिक्सटी में तृतीय समूह का फल नहीं है, तो तृतीय समूह का जो फल नहीं है इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा डी होगा। खुम कीवी जो है ये तृतीय समूह का सदस्य नहीं है या फल नहीं है। वन सेवनटीन देखेंगे संतुलित आहार में होता है, तो संतुलित आहार में प्रोटीन होता है, विटामिन होता है, खनिज लवण होता है और कार्बोहाइड्रेट, वसा और जल, ये सभी तत्व होते हैं, तो इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में जो कि।